Hello friends, welcome to positive mind channel. आज हम hindi की कविता bhor aur barkha, जो कि कक्षा 7 से ली गई है, के प्रश्न उत्तर करेंगे। प्रश्न उत्तर शुरू करने के पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब करें ताकि आप मेरे लेटेस्ट वीडियोस देख सकें। तो चलिए शुरू करते हैं प्रश्न अभ्यास। प्रश्न है, बंसी वारे ललना मोरे प्यार लाल जी कहते हुए यशोदा किसे जगाने का प्रयास करती हैं और वे कौन कौन सी बातें कहती हैं? उत्तर है, इन पंक्तियों में माता यशोदा श्री कृष्ण को संबोधित करते हुए बंसीवारे ललना मोरे प्यार लाल जी उपयुक्त कथन कहते हुए अपने पुत्र श्री कृष्ण को जगाने का प्रयास कर रही हैं। माता यशोदा श्री कृष्ण को जगाने के अपने प्रयास में कृष्ण से निम्न बातें कहती हैं कि रात बीत चुकी है, सभी दरवाजे खुल चुके हैं, देखो गोपियां दही से तुम्हारा मनपसंद माखन निकाल रही हैं। द्वार पर देव और मानव सभी तुम्हारे दर्शन की प्रतीक्षा में खड़े हैं। तुम्हारे मित्रगण भी तुम्हारी जय जयकार कर रहे हैं। सभी अपने हाथ में माखन रोटी लेकर गाय चराने के लिए तुम्हारी प्रतीक्षा कर रहे हैं, अतः तुम जल्दी उठ जाओ। अगला प्रश्न है, नीचे दी गई पंक्ति का आशय अपने शब्दों में लिखिए। माखन रोटी हाथ मुँह लीनी गौवन के रखवारे। इस पंक्ति का मीनिंग देखते हैं। प्रस्तुत पंक्ति का आशय है कि गांव के रखवाले ग्वाल बालों के हाथ में माखन और रोटी है। अगला प्रश्न है, पढ़े हुए पद के आधार पर ब्रज की भोर का वर्णन कीजिए। भोर मतलब सुबह का टाइम। उत्तर है, पद के आधार पर ब्रज में भोर होते ही सभी घरों के किवाड़ खुल जाते हैं। गोपियां दही बिलोना शुरू कर देती हैं। दही बिलोना मतलब वो दही चलाना शुरू कर देती हैं जिससे कि वो मक्खन निकाल पाएँ, जिससे उनके कंगन खनकने की मधुर आवाज़ होती है। ग्वाल बाल गाय चराने के लिए तैयार होने लगते हैं। जब गांव में सुबह होती है तो ये बता रहे हैं कि ऐसा होता है। अगला प्रश्न है, मीरा को सावन मनभावन क्यों लगने लगा? उत्तर है, मीरा को सावन मनभावन इसलिए लगा क्योंकि यह मौसम मीरा को श्री कृष्ण के आने का एहसास कराता है। इस समय प्रकृति बड़ी सुहावनी होती है जो मन को मोह लेती है। सावन का मतलब होता है जब बारिश का टाइम होता है, तब उस मौसम को सावन का मौसम कहा जाता है। अगला प्रश्न है, पाठ के आधार पर सावन की विशेषताएं लिखिए।
सावन यानी कि जब बारिश का सीज़न होता है, रेनी सीज़न बोल सकते हैं इंग्लिश में। तो उत्तर देख लेते हैं। सावन में प्रकृति मनोहरी दृश्य प्रस्तुत करती है। मनोहरी दृश्य मतलब जो मन को हर ले, यानी कि मन को जो बहुत अच्छे दृश्य लगते हैं वह दृश्य। बादल उमड़ घुमड़ कर चारों दिशाओं में फैल जाते हैं। बिजली चमकने लगती है, वर्षा होती है। वर्षा की नन्ही नन्ही बूंदें गिरने लगती हैं। हवा भी शीतल और सुहावनी हो जाती है। यह दृश्य बहुत मनभावन होता है। अगला प्रश्न है, मीरा भक्ति काल की प्रसिद्ध कवित्री थीं। इस काल के दूसरे कवियों के नाम की सूची बनाएं। उत्तर देख लेते हैं। कवि एक साइड लिखे हैं मैंने, उनकी रचनाएं दूसरी साइड लिखी हैं। सूरदास जी की क्या है? सूर सारावली। रसखान जी की प्रेम वाटिका। परमानंद जी की परमानंद सागर। तुलसीदास जी की रामचरितमानस। अगला प्रश्न है, सावन वर्षा ऋतु का महीना है। वर्षा ऋतु से संबंधित दो अन्य महीनों के नाम लिखिए। उत्तर है, वर्षा ऋतु से संबंधित दो अन्य महीनों के नाम हैं आषाढ़ और भादो। ये hindi के नाम हैं, जब वर्षा होती है तो उस महीनों के नाम लिखे हैं ये आषाढ़ और भादो। अगला प्रश्न है, कृष्ण को गौवन के रखवारे कहा गया है, जिसका अर्थ है गायों का पालन करने वाला या उनकी रक्षा करने वाला। इसके लिए एक शब्द दें। ये जो पूरा शब्द है इसके लिए एक शब्द बताना है। तो गौओं का पालन करने वाला को क्या कह सकते हैं? उत्तर है गोपाला। गौ मतलब इन्होंने गाय के लिए और पाला मतलब पालन करने वाला। अगला प्रश्न है, नीचे दो पंक्तियां दी गई हैं। इनमें से पहली पंक्ति में रेखांकित शब्द दो बार आए हैं और दूसरी पंक्ति में भी दो बार। इन्हें पुनरुक्ति या पुनः उक्ति कहते हैं। पहली पंक्ति में रेखांकित शब्द विशेषण है और दूसरी पंक्ति में संज्ञा। पहली पंक्ति है नन्ही नन्ही बूंदन मेहा बरसे। दूसरी घर घर खुले किवारें। इस प्रकार के दो दो उदाहरण खोजकर वाक्य में प्रयोग कीजिए और देखिए कि विशेषण तथा संज्ञा की पुनरावृत्ति के अर्थ में क्या अंतर है। जैसे मीठी मीठी बातें, फूल फूल महके।
उत्तर है विशेषण पुनरुक्ति। छोटे छोटे, मुझे छोटे छोटे बच्चे बहुत प्यारे लगते हैं। दूसरा, ठंडे ठंडे, गर्मियों में ठंडे ठंडे पानी से नहाने का मज़ा ही अलग है। संज्ञा पुनरुक्ति देखते हैं। गली गली, आजकल गली गली स्कूल बन गए हैं। शहर शहर, शहर शहर फैशन की धूम है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि वो भी इस वीडियो से अपनी पढ़ाई कर सकें। और मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएं कि आपको नेक्स्ट कौन सी वीडियो चाहिए ताकि वो वीडियो मैं आपके लिए जल्दी से जल्दी बना सकूं। और अभी तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब करें।